नमस्कार, मैं doctor Navneet Sangwan international trade and finance paper के फोर्थ वीडियो में आज problems of international trade and suggestions for removal of these problems discuss करने जा रहा हूँ। इंटरनेशनल ट्रेड में कई टाइप की प्रॉब्लम्स आती है जिसे अपन पॉइंट बाय पॉइंट डिस्कस करते जाएंगे, जिसमें पॉइंट नंबर वन आता है प्रॉब्लम ऑफ म्यूचुअल कॉन्टैक्ट, पारस्परिक संपर्क की समस्या। जब आपका इंपोर्टर और एक्सपोर्टर है दो डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के होते हैं तो उस केस में ऑब्वियस सी बात है कि इंपोर्टर और एक्सपोर्टर हैं उनका म्यूचुअल कॉन्टैक्ट होना थोड़ा सा टफ होता है। हालांकि आजकल IT का ज़माना है, कॉन्टैक्ट है वो आसानी से हो जाता है, फिर भी कई टाइप कई टाइप की चीज़ें हैं जो डाउटफुल रहती हैं। भले ही आप टेलीफोनिक या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग इन सब मीडियम से कांटेक्ट कर लें, लेकिन जो इंपोर्टर है उसकी क्रेडिट वर्दीनेस क्या है, एक्सपोर्टर है उसकी रिलायबिलिटी क्या है, ये सारी चीज़ें पता नहीं चल पाती है। फिर सेकंड पॉइंट आता है प्रॉब्लम ऑफ क्रेडिट, साख की समस्या। क्रेडिट को अपन दो टर्म में यहाँ पे देख सकते हैं। एक तो किसी भी पर्सन है उसकी क्रेडिट यानी उधार लेने और देने की क्षमता। दूसरा कि जो एक्सपोर्टर है वो क्रेडिट बेसिस पे अपने गुड्स या सर्विसेज है उनका एक्सपोर्ट करेगा या नहीं करेगा। तो ये प्रॉब्लम है वो कंटिन्यूस बेसिस पे इंटरनेशनल ट्रेड में बनी रहती है। फिर पॉइंट नंबर थ्री आता है problem of quality and quantity of goods, माल की किस्म तथा मात्रा की समस्या। एक्सपोर्ट में कई टाइप की चीज़ें होती हैं। जब लोडिंग की जाती है माल तो उसके बाद में रास्ते में उसके डैमेज होने के चांसेस होते हैं। कई बार कुछ एक्सपोर्टर हैं वो चीटिंग कर जाते हैं, घटिया क्वालिटी के प्रोडक्ट हैं उनको एक्सपोर्ट कर देते हैं। क्वांटिटी वाइज भी कई बार प्रॉब्लम आने के चांसेस रहते हैं। फिर नेक्स्ट आता है problem of price determination. International trade में जहाँ पे इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट होते हैं ये एक बड़ी प्रॉब्लम होती है। Reason being day by day आपकी एक्सचेंज रेट है वो वेरी करती है, प्लस किसी पर्टिकुलर कंट्री में किसी प्रोडक्ट की प्राइसेज है वो कुछ और होती हैं, दूसरी कंट्री में प्राइसेज हैं वो डिफरेंट होती है। तो उन सभी सिचुएशंस में कोई भी प्रोडक्ट है उसकी प्राइस डिटरमाइन करना काफ़ी टफ रहता है।
फिर नेक्स्ट आता है problem of mode of payment. Generally domestic transaction होते हैं, उसमें कैश में भी पेमेंट करा जा सकता है, चेक से भी पेमेंट करा जाता है। बट इंटरनेशनल ट्रेड में जनरली जो पेमेंट होता है, एक तो वो जो आपकी एक्सपोर्टर कंट्री है उसकी करेंसी में करना पड़ता है, दूसरा एडवांस पेमेंट कितना होगा, तीसरा डिलीवरी के बाद पेमेंट कितना होगा, और चौथा मोड ऑफ पेमेंट एक्चुअल में होगा क्या। जैसे बिल्स ऑफ एक्सचेंज है उनके थ्रू पेमेंट करा जा सकता है, लेटर ऑफ क्रेडिट है उसके थ्रू पेमेंट करा जा सकता है। तो कई सारी प्रॉब्लम है वो पेमेंट से रिलेटेड इंटरनेशनल ट्रेड में एसोसिएटेड रहती है। नेक्स्ट, एक्सचेंज रेट फ्लक्चुएशन, विनिमय दरों में उतार चढ़ाव। जितनी भी कंट्री है सबकी करेंसी जनरली डिफरेंट होती है और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अकॉर्डिंग आजकल फ्लक्चुएटिंग करेंसी सिस्टम है वो अडॉप्ट कर रखा है। यानी मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई है उस फैक्टर के थ्रू आपकी प्राइसेस हैं वो डिटरमाइन होती है। तो उस केस में एक्सपोर्टर और इम्पोर्टर दोनों के लिए ही ये रिस्क वाला फैक्टर रहता है, जो एक टाइप से प्रॉब्लम बनता है इंटरनेशनल ट्रेड के लिए। फिर नेक्स्ट पॉइंट नंबर सेवन आता है जो है ट्रेड रेस्ट्रिक्शंस, व्यापार नियंत्रण। ये अपन सेकंड और थर्ड वीडियो में भी डिस्कस कर चुके हैं। बहुत सी कंट्रीज होती हैं उनका टारगेट है वो इम्पोर्ट इम्पोर्ट को मिनिमाइज़ करना और एक्सपोर्ट को मैक्सिमाइज़ करना होता है। तो उस केस में जनरली इम्पोर्टर कंट्री है वहाँ की गवर्नमेंट वो इम्पोर्ट पे ड्यूटी को इंक्रीज़ कर देते हैं और एक्सपोर्ट पे ड्यूटी को डिक्रीज़ कर देते हैं। तो ट्रेड रेस्ट्रिक्शन या व्यापार नियंत्रण जो पॉलिसी है वो भी इंटरनेशनल ट्रेड के लिए एक प्रॉब्लम बनता है। नेक्स्ट, एक्सचेंज कंट्रोल पॉलिसी, विनिमय नियंत्रण नीति। हालांकि जो भी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के मेंबर कंट्री है उनमें ये प्रॉब्लम बड़े लेवल पे नहीं आती है, बट फिर भी कुछ पार्ट पे लोकल गवर्नमेंट है या वहाँ का सेंट्रल बैंक है वो आपके रिजर्व को सेल आउट करके या परचेज करके एक्सचेंज कंट्रोल करने की कोशिश कर सकता है। नेक्स्ट आता है packing, forwarding and delivery. Packing रवानगी तथा सुपुर्दगी। पैकिंग इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाती है कि फॉरेन कंट्री से माल आता है, रास्ते में डैमेज होने के चांसेस हैं। फिर उसकी फॉरवर्डिंग होती है और डिलीवरी होती है, उससे रिलेवेंट आपके डॉक्यूमेंट्स हैं, वो भी एक बड़ी प्रॉब्लम बनती है। एक आपका डिलीवरी हो जाती है गुड्स की, उसके बाद में सपोज वेयर हाउसिंग की फैसिलिटी नहीं है तो वो भी इंटरनेशनल ट्रेड में एक प्रॉब्लम बन के आती है।
फिर नेक्स्ट आता है प्रॉब्लम ऑफ फॉर्मेलिटीज़। कई सारी चीज़ें हैं जो आपको इंटरनेशनल ट्रेड में फॉर्मेलिटी के रूप में देखना होता है। जैसे डॉक्यूमेंटेशन है वो सबसे टफ टास्क होता है, जिसमें आपका मोड ऑफ पेमेंट होगा, लोडिंग अनलोडिंग से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स होते हैं, फिर बिल ऑफ एक्सचेंज बनता है तो उसमें भी तीन प्रतियों में उसको बनाना पड़ता है। तो ये इतनी सारी फॉर्मेलिटीज़ होती हैं, वो भी इंटरनेशनल ट्रेड में बैरियर या उसके लिए एक प्रॉब्लम बन जाती है। फिर नेक्स्ट आता है प्रॉब्लम ऑफ रीजनल एसोसिएशंस, क्षेत्रीय संगठनों की समस्या। कई सारे ऑर्गेनाइजेशंस इसमें बने हुए हैं जिन सबको एक टाइप से कंट्रोल करने का काम है वो डब्ल्यूटीओ करता है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसका एस्टेब्लिशमेंट 1995 में हुआ था। बट उसके बाद में भी जैसे यूरोपियन यूनियन बना हुआ है, नाफ्टा बना हुआ है, सार्क संगठन एक बना हुआ है, ये सारे संगठन हैं, उनके सबके अपने अलग अलग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं और वो ऑब्जेक्टिव्स जब आपस में टकराते हैं तो इंटरनेशनल बिजनेस के लिए प्रॉब्लम बन जाते हैं। फिर नेक्स्ट आता है प्रॉब्लम ऑफ डंपिंग। ये अपन ने लास्ट वीडियो में भी देखा था कि बहुत सी कंट्रीज हैं वो मार्केट कैप्चर करने के पर्पज से कॉस्ट टू कॉस्ट अपने प्रोडक्ट की सेलिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, यानी लागत में ही माल बेचते हैं या फिर कॉस्ट से कम पर भी प्रोडक्ट को एक्सपोर्ट करना स्टार्ट कर देते हैं, जिससे उसके कॉम्पिटिटर कंट्री हैं या जो एक्सपोर्टर्स हैं उनके लिए बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। नेक्स्ट आता है प्रॉब्लम ऑफ पॉलिटिकल रिस्क, राजनीतिक जोखिमों की समस्या। अभी रिसेंटली अपन एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे इंडिया और चाइना में बॉर्डर पे थोड़ी सी टेंशन हुई, उसके बाद में इंडियन गवर्नमेंट है उसने कई चाइनीज़ ऐप्स हैं उनको बैन कर दिया। ऐसे ही जब आपकी कंट्रीज हैं उनकी गवर्नमेंट जो लोकल गवर्नमेंट है या पार्टी है उसमें कई बार क्या होता है गवर्नमेंट है वो मिड टर्म में गिर जाती है या ओपोजिशन है वो आपकी सरकार को गिरा देते हैं। जैसे ही सरकार गिरती है उसके बाद में डिफरेंट पार्टी है वो रूलिंग पार्टी बनती है और उसके डिफरेंट एजेंडा होते हैं और डिफरेंट बिजनेस पॉलिसी होती है। तो पार्टी चेंज होने के साथ में जो पॉलिसी में चेंजेस आते हैं वो भी इंटरनेशनल ट्रेड के लिए बड़ी प्रॉब्लम बन जाते हैं। फिर ये तो सारी प्रॉब्लम्स थी। अब प्रॉब्लम्स होती हैं उनके लिए सजेशंस हैं वो भी निकल के आते हैं या उसके लिए क्या-क्या मेजर्स यूज किए जा सकते हैं। तो suggestions for removal of problems of international trade या measures for removal of problem of international trade, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की समस्याओं के निराकरण हेतु क्या-क्या सुझाव दिए जा सकते हैं।
जिसमें पॉइंट नंबर वन आता है close contact among exporters and importers. जो आयातकर्ता और निर्यातकर्ता होते हैं उनमें निकट संपर्क, ये एक टाइप से आपस में हेल्दी रिलेशंस को डेवलप करते हैं। और जैसे जैसे एक्सपोर्टर्स और इम्पोर्टर्स हैं उनके रिलेशंस डेवलप होते हैं, एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट है वो बैरियर फ्री होने लग जाता है, निर्बाध रूप से होने लग जाता है। अब इसमें बीच बीच में एक सजेशन ये भी आता है कि एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए जो गलत एक्टिविटी करने वाले इंपोर्टर और एक्सपोर्टर्स हैं उनको ब्लैकलिस्ट कर दें। सेकंड आता है standardisation of terms of trade, व्यापारिक शर्तों का प्रमाणीकरण। टर्म्स ऑफ ट्रेड है वो एक्सपोर्टर्स और इंपोर्टर्स और वहाँ की कंट्री की पॉलिसी है उस पर डिपेंड करती है। बार बार टर्म्स ऑफ ट्रेड चेंज होती हैं तो उस केस में कई बार इंपोर्टर्स को लॉस होता है, कई बार एक्सपोर्टर्स को लॉस होता है। तो उसके लिए ज़रूरी होता है कि एक सेट रूल्स हैं वो डिसाइड कर दिए जाएं ताकि बार बार उसमें चेंजेस नहीं आए और किसी भी पार्टी को लॉस होने के चांसेस ना हो। फिर नेक्स्ट आता है फॉरवर्ड एक्सचेंज, अग्रिम विनिमय सौदे। फॉरवर्ड ट्रांजैक्शंस में क्या होता है कि जो आपकी एक्सचेंज रेट है वो पहले से डिसाइडेड होती है। जैसे प्रोडक्ट है उसका एक्सपोर्ट आज होना है या एक्सपोर्ट की डील आज हो रही है और वास्तव में जो गुड्स है वो डिलीवर आफ्टर थ्री मंथ्स होता है, तो एक्सचेंज रेट्स हैं वो पहले ही डिसाइड कर ली जाती है। वो आज की डेट की हो सकती हैं या दोनों पार्टी जिस पर्टिकुलर रेट पे एग्री करती हैं वो हो सकती है। उससे फ्लक्चुएशंस ऑफ एक्सचेंज रेट वाली रिस्क है वो ज़ीरो हो जाती है। नेक्स्ट आता है रेशनल ट्रेड पॉलिसी, विवेकपूर्ण व्यापार नीति। जितनी भी कंट्री जो एक्सपोर्ट और इंपोर्ट में एंगेज होती हैं उसमें ख़ास तौर से एक ट्रेंड देखने को मिलता है कि डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो अपनी पॉलिसी कुछ इस टाइप से फ्रेम करते हैं कि उनको तो बेनिफिट होता है और under developed and developing countries हैं उनको लॉस होता है। तो उस केस में सजेशन ये आता है कि डब्ल्यूटीओ है वो इसमें इंटरवीन करे, उसका हस्तक्षेप हो और उसके बाद में under developed and developing countries को लॉस होना बंद हो जाए। मीन्स एक टाइप से रेशनल पॉलिसी है वो डेवलप की जा सके। फिर नेक्स्ट आता है रिलैक्सेशन इन एक्सचेंज कंट्रोल। जैसा कि अपन पहले ही इसी वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, 1971 से इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है उसने फ्लक्चुएटिंग करेंसी सिस्टम है उसको अडॉप्ट कर रखा है। यानी मार्केट में डिमांड एंड सप्लाई फैक्टर्स से एक्सचेंज रेट है वो डिटरमाइन होती है और इसको एक्चुअल में फ्री ही छोड़ देना चाहिए, क्योंकि जो रिजर्व पॉलिसी कंट्रीज अडॉप्ट करती हैं या अपने अकॉर्डिंग उसमें चेंजेस लाने की कोशिश करती हैं उसमें generally under developed and developing countries हैं उनको लॉस होता है।
नेक्स्ट आता है अवेलेबिलिटी ऑफ इंटरनेशनल फाइनेंस। ये एक बड़ी प्रॉब्लम होती है, जैसे इंडिया में export import bank of India है, उसका एस्टेब्लिशमेंट कर रखा है, 1982 में ये बैंक इस्टेब्लिश हुआ था, लेकिन फिर भी इंपोर्टर्स को जितने फाइनेंस की रिक्वायरमेंट होती है वो टाइमली अवेलेबल नहीं हो पाता है। तो इस टाइप के कई इंस्टीट्यूशंस हैं, उनको डेवलप करने की रिक्वायरमेंट होती है, या फिर इंटरनेशनल लेवल पे इस टाइप के ऑर्गेनाइजेशंस या इंस्टीट्यूशंस हैं उनको इस्टेब्लिश करा जाए जो इंपोर्टर्स एंड एक्सपोर्टर्स को टाइमली फाइनेंस प्रोवाइड करवा दें। नेक्स्ट आता है सिक्योरिटी फ्रॉम रिस्क, जोखिमों से सुरक्षा। अब वो रिस्क चाहे आपके डैमेज होने की हो रास्ते में, या लोडिंग अनलोडिंग से रिलेटेड हो, या पॉलिटिकल हो, या ट्रेड रिस्क हो, ये जितने भी टाइप की रिस्क होती हैं इनसे एक्सपोर्टर्स और इंपोर्टर्स को सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाना ज़रूरी होता है, क्योंकि गवर्नमेंट्स हैं वो तो चेंज होती रहती हैं, उसके अकॉर्डिंग पॉलिसी चेंज होती है और वो एक्सपोर्टर और इंपोर्टर्स के लिए बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। एक वेयर हाउसिंग फैसिलिटी, गोदाम की सुविधाएं, ये जनरली आपकी लोडिंग और अनलोडिंग के बाद प्रॉब्लम आती है, लोडिंग से पहले और अनलोडिंग के बाद में। जैसे कोई एक्सपोर्टर है, उसको प्रोडक्ट है वो सप्लाई करना है दूसरी कंट्री में, एक्सपोर्ट करना है, तो उससे पहले कई बार लेट हो जाता है या फिर आपके पास में मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है उसकी अवेलेबिलिटी नहीं हो पाती है, तो उस केस में ज़रूरी होता है कि उसको गोडाउन की फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई जाए। ऐसे ही इंपोर्टर होता है, माल जैसे ही जहाज़ से उतारा जाता है उसके बाद में सपोज़ वो डिलीवरी नहीं ले पाता है, तो उसकी सेफ्टी के पर्पज़ से जहाँ पे माल उतारा जाता है वहाँ पे गोडाउन की फैसिलिटी होनी चाहिए। नेक्स्ट आता है लिबरलाइजेशन ऑफ इकोनॉमिक कंट्रोल्स, आर्थिक नियंत्रणों में उदारता। जितनी रिजिड या टफ पॉलिसी कोई भी कंट्री अडॉप्ट करता है उसका इंटरनेशनल ट्रेड उतना ही मिनिमम होता है। रीज़न बीइंग, एक्सपोर्ट और इंपोर्ट को निर्बाध रूप से या बैरियर फ्री आपको करना है तो आपकी इकोनॉमिक पॉलिसी है उनको लिबरलाइज करना पड़े। नेक्स्ट आता है डिस्करेजमेंट ऑफ डंपिंग, राशि पातन का हतोत्साहन। और ये डिस्करेजमेंट है वो किसी एक कंट्री के बिहाफ पे नहीं होना चाहिए। जितनी भी कंट्री एक्सपोर्ट इंपोर्ट में इंगेज होती हैं वो एक कंबाइंड एफर्ट्स इसमें लगाएं कि जो भी कंट्री डंपिंग करेगा उससे कोई भी इंपोर्ट है वो नहीं करा जाएगा।
फिर नेक्स्ट आता है practical approach by regional association, क्षेत्रीय संगठनों का व्यवहारिक दृष्टिकोण। ये पहले भी अपन ने बात करी थी, एक तो डब्ल्यू टी ओ है जो वर्ल्ड वाइड आपका ऑर्गेनाइजेशन है, उसके बाद में सार्क हो गया, साफ्टा हो गया, नाफ्टा हो गया, यूरोपियन यूनियन हो गया। इनकी अप्रोच एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट को लेके प्रैक्टिकल होगी, व्यवहारिक होगी, तो उस केस में निर्बाध रूप से इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट है वो करा जा सकता है। नेक्स्ट आता है simplification of international payments. International payments में जनरली प्रॉब्लम इसलिए आती है, ज़्यादातर पेमेंट है वो बैंकिंग सिस्टम के थ्रू होते हैं। मान लीजिए एसबीआई की ब्रांच इंडिया में है, किसी दूसरी कंट्री में नहीं है, तो वहाँ पे बड़ी प्रॉब्लम बन जाता है कि उसका पेमेंट कैसा किया, कैसे किया जाए। तो या तो ये हो कि एक पर्टिकुलर बैंक हो जिसकी ब्रांचेज हर कंट्री में हो, जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट में पेमेंट में एक टाइप से हेल्प करने का काम करें, या फिर जो बैंक होती हैं उनकी हर एक कंट्री के डिफरेंट सिटीज़ की जो बैंक्स होती हैं उनके साथ में कोलैबोरेशन हो जाए ताकि पेमेंट है वो इजीली हो सके। नेक्स्ट आता है insurance for trade and political risks, व्यापारिक एवं राजनीतिक जोखिमों का बीमा। ट्रेड इंश्योरेंस है वो तो जनरली होती है, यानी गुड्स को लेकर के होती है, एंटायर ट्रेड को लेकर के नहीं होती है। पॉलिटिकल रिस्क होती है, ये बड़ी रिस्क होती है, गवर्नमेंट के साथ में पॉलिसी चेंज होती है, तो उसमें कुछ इस टाइप से या तो इंश्योरेंस हो या फिर इस टाइप के रूल्स बना दिए जाएं कि जिस पर्टिकुलर गवर्नमेंट के टाइम पे जो पॉलिसी थी उसके रूल्स हैं वो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो उस पर्टिकुलर टाइम पे डील होती है उस पर इम्प्लीमेंट रहें, चाहे गवर्नमेंट चेंज हो चाहे पॉलिसी चेंज हो। अदरवाइज़ इस रिस्क को मिनिमाइज़ करना थोड़ा सा टफ रहता है। और लास्ट पॉइंट आता है कोड ऑफ कंडक्ट, आचार संहिता। जितनी भी प्रॉब्लम्स आती हैं इंटरनेशनल ट्रेड से रिलेटेड, चाहे वो इंपोर्ट से रिलेटेड हो चाहे एक्सपोर्ट से रिलेटेड हो, उनके रिमूवल के लिए कोई एक इंस्टीट्यूशन बनाया जाना चाहिए। वैसे तो इसमें डब्ल्यू टी ओ होता है, लेकिन फिर भी एक अलग इंस्टीट्यूट की रिक्वायरमेंट है जो कन्फ्लिक्ट्स को हैंडल करने का काम करे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही है जिसमें आपके लिए बताया गया आपको problems of international trade and suggestions for removal of problems of international trade. इस वीडियो के साथ में ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है। चार वीडियो में अपन ने डेफिनेशन, कैरेक्टरिस्टिक्स, फिर उसके बाद में बेसिस, इम्पोर्टेंस, उसके बाद में लॉसेज या शॉर्टकमिंग्स, फिर problems of international trade and suggestions for removal of problems of international trade अपन ने स्टडी करा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।